We the people, हम भारत के लोग। यहाँ रियल मीटिंग भी होती है और वर्चुअल मीटिंग भी होती है। वर्चुअल मीटिंग मतलब जूम पर या गूगल पर या गूगल मीट पर या कहीं भी। और एक्चुअल मीटिंग जो होती है वो छोटी छोटी और बड़ी बड़ी सब तरह की होती है। यहाँ मीटिंग का पैटर्न अलग है, यहाँ भाषणबाजी नहीं होती, यहाँ काम की बात होती है। भाषणबाजों को नमस्कार किया जाता है दूर से ही। क्या भाषण दोगे, सत्तर साल से भाषण ही दे रहे हो, भाषण देते देते ये हालत हो गई कि सारे के सारे अधिकार चले गए, अब कुछ काम की बात कर लेते हैं। तो काम की बात तर्क वितर्क से होती है। तो अगर आपको काम की बात करनी है, आपको जुड़ने और जोड़ने की बात करनी है, अगर आपको ये पता है कि जब तक जुड़ेंगे नहीं तब तक जीतेंगे नहीं, अगर आप में जिद्द है जुड़ने की, अगर आप जानते हैं कि जब जुड़े थे तभी जीते थे, जब जुड़ेंगे तभी जीतेंगे, जहाँ जहाँ जुड़े थे वहाँ वहाँ जीते, जहाँ जहाँ नहीं जुड़े वहाँ वहाँ हारे। अभी जुड़ेंगे तो अभी जीत जाएंगे और सौ साल बाद जुड़ेंगे तो सौ साल बाद जीत जाएंगे। जितने जितने जुड़ेंगे उतने उतने जीतेंगे। अगर ये सिद्धांत आपको अपील करता है और ये बात आपको समझ में आती है और आपको ये समझ में आता है कि संगठन से संगठन लड़ता है, संघर्ष करता है, और संघ से संघ संघर्ष करता है, लड़ता है, और देश से देश लड़ता है, और शहर से शहर लड़ता है, और व्यक्ति से व्यक्ति लड़ता है, तो ऑफिस में जो लोग हैं वो ऑफिस वाले से लड़ते हैं, गांव में गांव वाले से लड़ते हैं, तो उनसे बचने के लिए वैसी ही तैयारी करनी है। तो आपके लिए ये we the people का मंच हर जगह तैयार है। आप अपने क्वेश्चन आंसर के साथ आइए, अपना ईगो, अपना पद, अपनी प्रतिष्ठा, अपना मान, अपना सम्मान, अपना अहंकार सबको साइड में रख के आइए, क्योंकि ये संघ है, संघ में सब बराबर होते हैं। अगर आप अपनी पोजीशन, अपनी प्रतिष्ठा, अपना मान सम्मान साथ लेके आते हैं तो आप सामाजिक संघ में, समण संघ में काम करने की स्थिति में कंफर्टेबल महसूस नहीं कर पाएंगे। ये समण संघ है, यहाँ पर सब लोग बराबर हैं और यहाँ पर हम आपस में बातचीत करते हैं, तर्क वितर्क करते हैं जुड़ने और जोड़ने के बारे में। जुड़ेंगे तो जीतेंगे, जिद्द है जुड़ने की। जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं और जब जब नहीं जुड़े हैं तब तब हारे हैं। अभी जुड़ेंगे अभी जीत जाएंगे, सौ साल बाद जुड़ेंगे सौ साल बाद जीतेंगे, जितने जुड़ेंगे उतने जीतेंगे। तो यहाँ जुड़ने की कोई फीस नहीं है। अगर कोई व्यक्ति we the people या समण संघ के नाम पर आपकी पर्ची काटता है या कहीं कोई कार्यक्रम के लिए पैसा इकट्ठा करता है या किसी भी नाम से पैसा मांगता है तो वो फ्रॉड है, वो झूठ है। We the people समण संघ कभी कोई पैसा नहीं मांगता पब्लिक से। इसके जो एक्टिव मेंबर हैं वो इसका अपना खर्चा खुद चलाते हैं और इसका कोई ज़्यादा खर्चा भी नहीं है, क्योंकि ये शोशेबाजी में, दिखावे में, मंच में, माला में, माइक में कोई यकीन नहीं करता। ये सिर्फ लोगों को जुड़ने और जोड़ने में काम करता है, जिससे कि देश मजबूत हो।
इसलिए कोई व्यक्ति अगर आपके पास कभी भी ये कहे कि we the people का कोई कार्यक्रम है या समण संघ का कोई कार्यक्रम है और मुझे ये पर्ची कटानी है, ये पैसा है, ये आदेश है, तो वो और संगठनों की तरह झूठ बोल रहा है, क्योंकि बाकी संगठनों को पर्ची कटाने की आदत है और वो पब्लिक को लूट लूट कर पब्लिक को ही कंगाल करते हैं और सारे अधिकार चले गए उनकी पर्ची कटवाते कटवाते। इसलिए पर्ची कटवाने का सिस्टम यहाँ नहीं है। कोई पैसा किसी को ना दें, कोई पैसा अगर मांगे तो कान पे तो खींच के मारें, उसकी एफ I R करा दें। धन्यवाद।